नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आप सभी ने दाल मखनी तो खाई होगी, पर आज आप ये सोच रहे होंगे कि आज मैं आपको दाल मखनी बताऊंगी। नहीं, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ दाल मखनी पर एक ट्विस्ट के साथ। वैसे तो दाल मखनी में जा-, डाली जाती है काली उड़द की दाल, पर आज हम डालेंगे मूंग, हरे मूंग आते हैं ना वो। और ये इतनी लाजवाब दाल मखनी लग रही थी ना, मुझे बताते ही बताते देखिए मुंह में पानी आ रहा है, इतना मज़ेदार लगेगी ना। इसे आप रोटी पराठे राइस के साथ खाएं, सभी चीज़ें भूल जाएंगे, बस इसे ही खाना पसंद करेंगे। हेल्दी, टेस्टी और मज़ेदार, जितनी तारीफ़ करें उतनी कम है। तो उसके लिए ना मैंने एक बाउल में ना दो कप राजमा यानी कि दो सौ पचास ग्राम राजमा और एक चौथाई कप हरे मूंग को, इन दोनों को मैंने पानी से अच्छे से वॉश करके रात भर भिगो के रख दिया था। ओवरनाइट मैंने इसे भिगो के रखा था, सोक करके रखा था। फिर सुबह को मैंने क्या किया, गैस को ऑन करके कुकर रख दिया। इसके अंदर ये पानी के साथ ही दोनों चीज़ें डालकर एक तेज़ पत्ता डालकर इसे हमें तीन से चार विसल आने तक पका लेना है। जैसे ही पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद ही ढक्कन को खोले। आप देख सकते हैं दोनों चीज़ें अच्छे से पक गई है। देखिए इस तरह से ही होनी चाहिए। आप इसे दिन के छः सात घंटे भी भिगो सकते हैं। अब हम गैस को ऑन करेंगे, एक कढ़ाई रख देंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ तेल। तो एक बड़ा चम्मच तेल डाल दे, जैसे ही गर्म हो जाए ना तो एक चौथाई चम्मच जीरा, जीरा जैसे ही चटकना शुरू हो जाए तो दो से तीन बारीक कटे हुए प्याज और दो बारीक कटी हरी मिर्ची। अब प्याज को एकदम ज़्यादा लाल होने तक नहीं भूनना है। साथ ही साथ ना इसके अंदर मैंने डाल दी आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। जैसे कि मैंने आपको कहा प्याज को ज़्यादा लाल होने तक ना भुने, बस समझ लीजिए एक से दो मिनट तक भूनना है ताकि प्याज का कच्चापन दूर हो जाए और ये हल्का सा गुलाबी हो जाए। देख सकते हैं बस इस तरह से। अगर ज़्यादा लाल कर देते ना तो कई बार दाल मखनी में ना वो प्याज का जला हुआ स्वाद आता है जो अच्छा नहीं लगता है। बस इस तरह से हो जाए तो आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। प्याज के अंदर इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक मिनट के लिए पका लेना है। एक मिनट के बाद इसके अंदर मैंने डाल दिए दो से तीन टमाटर की प्यूरी, यानी टमाटर को काट कर मैंने मिक्सर में डालकर पीस लिया था, तो वो डाल दे और इसे एक मिनट तक पकाए ताकि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट तक पका लिया और देखिए अच्छे से मसाले तेल छोड़ना शुरू कर रहे हैं। तो मैंने इसके अंदर अब डाल दिए पके हुए राजमा और ये मूंग। अब ये तेज़ पत्ता निकाल लेंगे क्योंकि इसका स्वाद पूरा अंदर तक चला गया है। अच्छे से हमें मिक्स करना है इसे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो तकरीबन ना दो कप जितना इसके अंदर आपको पानी डालना है और अच्छे से मिक्स करना है और इसे ढककर नहीं, इसे आपको खुला ही पकाना है तकरीबन छः से सात मिनट तक। बीच-बीच में हम सारी चीज़ें डालते भी जाएंगे जो हमें डालनी। सबसे पहले देखिए जैसे कि मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, अच्छे से मिलाते जाएँ, ऐसे पकाते जाएँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें अच्छा उबाल भी आ रहा है और ये दाल मखनी की टेक्सचर यानी कि थोड़ा सा गाढ़ा भी होता जा रहा है। तो बस इसी तरह से पक भी रही है। तो बीच में मैंने अब डाल दी है, देख सकते हैं अमूल फ्रेश क्रीम एक चम्मच जितनी। आप घर की ताज़ी मलाई जो दूध के ऊपर जम जाती है वो भी डाल सकते हैं। मैंने अमूल फ्रेश क्रीम डाली है और इसी के साथ आधी चम्मच जितनी ना कसूरी मेथी को मैंने मसल कर डाल दिया। काफ़ी अच्छा स्वाद आता है इससे, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। टोटल आपको ये दाल मखनी को छः से सात मिनट तक पकाना है, पर बीच में ये सारी चीज़ें मैं ऐड करती जा रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पकाती भी जा रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन छः से सात मिनट हो गए हैं और ये कुछ इस तरह से हो गई है। तो अब हम धीमी आंच कर लेंगे गैस की और दूसरी साइड मैंने फिर से गैस को ऑन करके एक छोटा सा तड़का पैन रख दिया। इसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच बटर और एक चम्मच तेल। दोनों को हम गर्म कर लेंगे। जैसे ही गर्म हो जाए तो इसके अंदर मैंने डाल दी है आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद तुरंत ही आपको गैस को बंद कर लेना है, नहीं तो मिर्ची जल सकती है। अब ये तड़के को आपको दाल मखनी के अंदर डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक से दो मिनट तक इसे पका लीजिए। तो तैयार है ये बढ़िया सी दाल मखनी जो इतनी लाजवाब लगती है ना, जिसका जितनी तारीफ़ करो उतनी कम है। बस लास्ट में डाल दीजिए थोड़े से धनिया के पत्ते। तैयार है गर्मा गर्म बहुत ही स्वादिष्ट लजीज ये मूंग वाली दाल मखनी। इसे गर्मा गर्म राइस या फिर ऐसे ही खाएं या फिर रोटी पराठे के साथ खाएं। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.